Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, आज यानी 27 नवंबर को जो है आज आपका कोई भी SSC GD का एग्ज़ाम नहीं है। बस मैं ये वीडियो उन बच्चों के लिए लेकर आया हूं जिनका आगे आने वाले शिफ्टों में जो है SSC GD का एग्ज़ाम होने वाला है। और मैं आपको 100% ये गारंटी देता हूं कि आपके SSC GD के एग्ज़ाम में जो है इसी प्रकार से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो जिन भी कैंडिडेट्स का आगे आने वाले शिफ्टों में SSC gd का एग्ज़ाम होने वाला है वो इस वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखेगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC gd का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसका जो आपका पहला क्वेश्चन है कि बैटल ऑफ अलीवल ये जो है कब हुआ था। तो देखिए आपके युद्ध से जो है हर शिफ्ट में एक प्रश्न पूछा जा रहा है। तो देखिए आपका बैटल ऑफ अलीवल जो है ये आपका 28 जनवरी 1846 को हुआ था, तो 28 जनवरी 1846 आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले बैटल ऑफ अलीवल ये जो है किसके मध्य हुआ था, तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख अंपायर के मध्य हुआ था। वहीं अगर बात कर ले ईस्ट इंडिया कंपनी का नेतृत्व ये जो है कौन कर रहे थे, तो ईस्ट इंडिया कंपनी का जो नेतृत्व है ना ये सर हैरी स्मिथ कर रहे थे। और सिख अंपायर का जो नेतृत्व है ना ये रणजोध सिंह मजीठिया कर रहे थे। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि कृष्णा नदी की सहायक नदी कौन सी है। देखिए इससे पहले एमटीएस में आपका गंगा नदी का सहायक नदी पूछा गया था, तो आज जो है आपका कृष्णा नदी की सहायक नदी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, तुंगभद्रा, घाटप्रभा, मालप्रभा, मूसी और भीमा, ये सब जो है ना ये कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। तो आपके ऑप्शन में इनमें से जो भी दिया रहेगा ना वो आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले ये जो है कहाँ से निकलता है, इसका उद्गम कहाँ से होता है कृष्णा नदी का, तो ये पश्चिमी घाट के पर्वत महाबलेश्वर महाराष्ट्र से निकलता है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि 2020 का जो फ्रेंच ओपन हुआ था ना पुरुष एकल में, राफेल नडाल ने जो है किसको हराया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 2020 का जो फ्रेंच ओपन हुआ था पुरुष एकल का, उसमें जो विजेता रहे थे वो राफेल नडाल रहे थे और उपविजेता जो रहे थे वो नोवाक जोकोविच रहे थे। तो राफेल नडाल ने किसको हराया था, तो नोवाक जोकोविच आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वहीं अगर वुमेन सिंगल का पूछा जाए तो वुमेन सिंगल का जो विजेता रही थी ना वो आपके ईगा स्वेटेक रही थी और ये किस देश से है, तो ये पोलैंड देश से है। वहीं अगर रनर अप की बात कर ले तो इसके जो रनर अप रहे थे ना वो सोफिया कैनिन रही थी, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स की रहने वाली है। वहीं अगर मैं बात कर लूँ पुरुष ग्रैंड स्लैम 2020 के बारे में तो फ्रेंच ओपन का तो मैंने बता दिया आपको। यूएस ओपन का अगर पूछा जाए तो ये डोमिनिक थीम जीती थी, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया ओपन का अगर पूछा जाए तो ये नोवाक जोकोविच जीते थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट वी विल्सन को जो है किस क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ दिया गया था। तो देखिए पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट वी विल्सन को जो है अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज़ दिया गया था। और कब दिया गया था? तो 2020 का जो है ये दिया गया था। तो अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज़ आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले इन्हें जो है पॉल आर मिलेग्राम और रॉबर्ट बी विल्सन को 2020 में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किस लिए दिया गया था, अगर ये पूछा जाए तो इनके ऑक्शन थ्योरी, नीलामी सिद्धांत में सुधार और नीलामी के नए तरीके का आविष्कार करने के लिए जो है इन्हें दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि गोलकुंडा का किले का निर्माण ये जो है किसने करवाया था? तो देखिए गोलकुंडे के किले का जो निर्माण है ना, ये तेरहवीं शताब्दी में काकतीय राजवंश द्वारा निर्मित करवाया गया था। तो काकतीय राजवंश आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले गोलकुंडे का किला, ये जो है कहाँ पर है, किस राज्य में है? तो ये हैदराबाद तेलंगाना में है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो है कुतुब शाही राजवंश का प्रारंभिक राजधानी भी रहा था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि कौन था? तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी का जो दरबारी कवि था ना, ये अमीर खुसरो था। तो अमीर खुसरो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ से एक प्रश्न और पूछा जाता है कि तोता ए हिंद ये जो है किसे कहा जाता है? तो देखिए तोता ए हिंद जो है ना, ये अमीर खुसरो को कहा जाता है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि वर्ल्ड वाटर डे ये जो है कब मनाया जाता है? तो देखिए वर्ल्ड वाटर डे ये जो प्रतिवर्ष जो है ना, ये 22 मार्च को मनाया जाता है। तो 22 मार्च आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यदि अगर एग्जाम में 2020 की थीम पूछी जाए तो वर्ल्ड वाटर डे में 2020 की थीम क्या रही थी? तो जल और जलवायु परिवर्तन रहा था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि शुद्ध सोने के सिक्के ये जो है किस वंश ने चलाए थे? तो देखिए शुद्ध सोने के जो सिक्के हैं ना, ये सबसे पहले कुषाण शासक कनिष्क द्वारा चलाया गया था। तो कनिष्क आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के ये जो है किसके द्वारा चलाए गए थे? तो देखिए भारत में सबसे पहले जो सोने के सिक्के हैं ना, ये हिंद यूनानियों यानी इंडो ग्रीक किंगडम के द्वारा चलाए गए थे। और सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा ये जो है किसके काल में चला था? तो ये गुप्त काल में चला था। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के लिए जो है कौन सा अनुच्छेद है? तो देखिए प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के लिए जो है आपका अनुच्छेद 21 है। तो अनुच्छेद 21 आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले स्वतंत्रता का अधिकार जो कि आपका मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है, ये आपका अनुच्छेद 19 से 22 में है। अनुच्छेद 19 में जो है वाक्य की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद 20 में अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है। वहीं अगर बात कर ले समता या समानता का अधिकार, ये जो आपका अनुच्छेद 14 से अनुच्छेद 18 में है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये जो आपका अनुच्छेद 23 से 24 में है। वहीं अगर आगे की बात कर ले तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ये जो आपका अनुच्छेद 25 से 28 में है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, ये जो आपका अनुच्छेद 29 से 30 में है। संवैधानिक अधिकार, ये जो आपका अनुच्छेद 32 में है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि अवंती महाजनपद ये जो है किसकी राजधानी थी? तो देखिए आपके सोलह जो महाजनपद है ना वो आप ज़रूर देख कर जाइएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं। अगर आपको सोलह जनपद का नाम नहीं पता है तो मैं टेलीग्राम का जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो अवंती महाजनपद ये जो है किसकी राजधानी है? तो ये उज्जैनी की राजधानी है, तो उज्जैनी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले काशी का वाराणसी है, कौशल का श्रावस्ती है, अंग का चंपा है, चेदी का शक्तिमती है और वत्स का जो है कौशाम्बी है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि अक्टूबर 2020 में आयोजित इंटरनेशनल ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में जो है गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो देखिए अक्टूबर 2020 में जो आपका आयोजित किया गया था international online shooting championship 10 metre air pistol event में जो है ये यशस्व सॉरी यशस्विनी सिंह देसवाल ने जो है गोल्ड मेडल जीता था। तो यशस्विनी सिंह देसवाल आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर पुरुष में पूछा जाए तो पुरुष में 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में जो है ये विष्णु शिवराज पनिडन ने जीता था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि Dada Saheb Phalke international film festival award 2020 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड ये जो है किसे मिला है? तो देखिए इसमें जो बेस्ट एक्टर का अवार्ड है ना ये ऋतिक रोशन को दिया गया है। वही अगर मैं बात कर लूँ Dada Saheb Phalke international film festival award ये जो है बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो ये सुपर थर्टी मूवी को दिया गया है। तो ये भी आपको ध्यान में रख। अब मैं आपको 2021 के बारे में बता देता हूँ। 2021 के बारे में मैं आपको बता दूँ ये तो एग्जाम नहीं पूछा जाएगा क्योंकि 2021 से आपके करंट अफेयर से क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, 2020 से ही आ रहे हैं। लेकिन आप नॉलेज के लिए जान लो कि बेस्ट एक्टर्स का जो अवार्ड है ना ये दीपिका पादुकोण को दिया गया और छपक मूवी के लिए दिया गया है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड की बात कर ले तो अक्षय कुमार को दिया गया लक्ष्मी फिल्म के लिए। क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जो है ये कियारा आडवाणी को दिया गया है। क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड है ना वो सुशांत सिंह राजपूत को दिया गया है, जो कि मरणोपरांत दिया गया है। बेस्ट फिल्म का अवार्ड ये जो है किसे दिया गया है? तो ये तन्हाजी द अनसंग वॉरियर को दिया गया है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है ब्रोमीन किस अवस्था में रहता है? तो देखिए ब्रोमीन एकमात्र ऐसा धातु है जो कमरे के टेम्परेचर पर द्रव अवस्था में रहता है। तो द्रव आपका यानी लिक्विड अवस्था में रहता है, तो लिक्विड आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि वित्त आयोग ये जो है किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए वित्त आयोग पूछा जाता है कि किस प्रकार का निकाय है। तो देखिए ये जो वित्त आयोग है ना ये एक प्रकार का संवैधानिक निकाय है और इसे अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया जाता है। तो अनुच्छेद 280 आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और यह किस प्रकार का जो है न्यायिक संस्था है? तो ये अर्ध न्यायिक संस्था है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। यहाँ से एग्जाम में एक प्रश्न और पूछा जाता है कि वित्त आयोग का गठन ये जो है किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया था? तो देखिए वित्त आयोग का जो गठन है ना यह आपका अधिनियम उन्नीस बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को जो है वित्त आयोग का गठन किया गया था। बात कर ले वर्तमान में इसके चेयरमैन कौन है वित्त आयोग के, तो पंद्रहवें जो वर्तमान में वित्त आयोग के चेयरमैन हैं ये एन के सिंह हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भारत के किस राष्ट्रपति की डेथ जो है उनके कार्यकाल के दौरान की गई थी। तो देखिए भारत के जो दो राष्ट्रपति हैं जिनका डेथ उनके कार्यकाल के दौरान किया गया था, एक तो आपके जाकिर हुसैन जिनका डेथ तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था, जो भारत के तीसरे प्रेसिडेंट थे यानी राष्ट्रपति थे। वहीं अगर बात कर ले सेकंड व्यक्ति की तो ये फ़खरुद्दीन अली अहमद है जो भारत के पांचवें राष्ट्रपति थे। इनकी भी जो मृत्यु है उनके कार्यकाल के दौरान की हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है बैक स्ट्रोक, ये जो है किस खेल से संबंधित टर्म है? तो देखिए ये जो बैक स्ट्रोक है ना, ये आपका स्विमिंग खेल से संबंधित टर्म है, तो स्विमिंग आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले स्विमिंग के अन्य खेल से संबंधित टर्म जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। फ्री स्टाइल ये भी जो आपका स्विमिंग का है, बटरफ्लाई स्ट्रोक ये भी स्विमिंग का, डॉल्फिन किक, उसके बाद आपका टम्बल टर्म्स, उसके बाद ग्लाइड टम्बल टर्म्स, ये सब जो है ना आपके स्विमिंग के टर्म है, तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत जो भारत और नेपाल में स्थित है। तो देखिए विश्व का जो तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है ना, ये कंचनजंगा है, तो कंचनजंगा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले कंचनजंगा की हाइट पूछी जाती है एग्जाम में, तो आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगर विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत अगर पूछा जाए तो ये माउंट के टू है यानी गॉडविन ऑस्टिन है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और विश्व का अगर पूछा जाए कि सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है तो फिर माउंट एवरेस्ट आपका करेक्ट हो जाएगा, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि मुरुगप्पा गोल्ड कप ये जो है किस खेल से संबंधित है? तो देखिए ये जो मुरुगप्पा गोल्ड कप है ना, ये आपका हॉकी खेल से संबंधित है, तो हॉकी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हॉकी के और अन्य कप के बारे में जान लीजिए। बैक्टन कप ये भी जो आपका हॉकी से संबंधित है। आगा खां टूर्नामेंट ये भी जो आपका हॉकी खेल से संबंधित है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि माउंट एवरेस्ट पर सबसे ज़्यादा बार चढ़ने वाली महिला कौन है? तो देखिए माउंट एवरेस्ट पर सबसे ज़्यादा चढ़ाई करने वाली जो महिला है ना, ये नेपाल की लकपा शेरपा है और ये जो है नौ बार जो है अब तक माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई कर चुकी है, तो लकपा शेरपा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर एग्जाम में ये प्रश्न पूछ दिया जाए कि highest number of times to reach the summit यानी शिखर पे जो है सबसे ज़्यादा बार किसने जो है चढ़ाई की है, तो फिर आपका जो है कामी रीता शेरपा आपका करेक्ट हो जाएगा। ये जो है चौबीस बार जो है वो चढ़ाई की है, तो ये आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि बिरानवे एकेडमी अवार्ड्स 2020 में बेस्ट पिक्चर का अवार्ड ये जो है किसे मिला है? तो देखिए बिरानवा एकेडमी अवार्ड जिसको ऑस्कर अवार्ड बोला जाता है 2020 में बेस्ट पिक्चर का जो अवार्ड है ना ये पैरासाइट मूवी को दिया गया है, तो पैरासाइट आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड ये जो है किसे मिला है? तो ये बॉन्ग जू हुक हो को दिया गया है। बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड है ये जैकनिक फोनिक्स को दिया गया है। बेस्ट एक्ट्रेस का अगर पूछा जाए तो ये रेनी जेलवेगर को दिया गया है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि hybrid offspring of a male lion and a female tiger, यानी एक नर शेर और एक मादा बाघ की संकर संतान ये जो है क्या कहलाती है? तो देखिए एक नर शेर और एक मादा बाघ की जो संकर संतान होते हैं ना उसे लीगर कहा जाता है, तो लीगर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाए। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि सेक्रेनी फेस्टिवल ये जो है किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए इसलिए मैं ये हार्ड क्वेश्चन लेकर आया हूँ ना, क्योंकि आपके नॉर्मल फेस्टिवल तो आपको याद होंगे, लेकिन अगर एग्जाम में हार्ड फेस्टिवल पूछ दिया जाए तो आपको नहीं याद होंगे, इसलिए मैं आपको ये क्वेश्चन इंक्लूड किया हूँ। तो सेक्रेनी जो फेस्टिवल है ना ये आपका नागालैंड में मनाया जाता है, तो नागालैंड आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और इससे जो है एक और त्यौहार के नाम से जाना जाता है, किस त्यौहार के नाम से? तो फोसांसी, ये जो है इनका नाम से जाना जाता है, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में जो है सेक्रेनी फेस्टिवल ना देकर जो है फोसानी फेस्टिवल दे दिया जाता है, तो फोसानी फेस्टिवल में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। दो इसी का नाम जो है सेक्रेनी फेस्टिवल है। और ये जो है किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये अंगामी नगास के द्वारा जो है सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का न्यूनतम सालाना प्रीमियम कितना है? तो देखिए प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का जो न्यूनतम सालाना प्रीमियम है ना ये बारह मात्र बारह रुपया है, तो बारह रुपये आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और यह जो योजना है ना 18 से 70 साल के लोगों के लिए है। और इस योजना के अंतर्गत होता क्या है कि जो आपके बीमित व्यक्ति की दुर्घटना में मौत हो जाती है या फिर हादसे में दोनों आँख, दोनों हाथ या फिर दोनों पैर खराब हो जाते हैं तो उसे जो है 2 लाख रुपए मिलेंगे। और इसमें जो है मात्र प्रीमियम जो आपका सालाना है ना वो बारह रुपये है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि 1 अप्रैल 2020 में यूनाइटेड बैंक का विलय ये जो है किस बैंक के साथ हुआ है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 1 अप्रैल 2020 को 10 बैंकों का जो है विलय हुआ है, तो दसों बैंकों का जो है आप विलय जरूर देख कर जाइएगा। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स यानी ओबीसी और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का मर्जर ये जो है पंजाब नेशनल बैंक में हो गया है, तो पंजाब नेशनल बैंक आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले सिंडी बैंक सॉरी सिंडिकेट बैंक का पूछा जाए तो सिंडिकेट बैंक का जो विलय है ना ये केनरा बैंक में हुआ है, जिसमें यह देश का चौथा सबसे बड़ा बैंक बन गया है। तो एग्जाम में अगर पूछा जाए कि केनरा बैंक कितने नंबर का जो है बैंक है तो ये चौथे नंबर का बैंक है।
इलाहाबाद बैंक का विलय ये जो है किस में हुआ है, तो ये इंडियन बैंक में हुआ है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक का विलय हुआ है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि डेबिट कार्ड में कितने डिजिट होते हैं, तो देखिए डेबिट कार्ड में जो है टोटल सोलह डिजिट होते हैं और प्रथम जो छः डिजिट होता है ना, यानी शुरुआत के जो छः डिजिट होते हैं ना, वो आपके बैंक के बारे में बताते हैं कि वे कौन से बैंक का जो है डेबिट कार्ड है। और लास्ट के जो टेन डिजिट होते हैं वो आपका यूनिक अकाउंट नंबर होता है जो कि कार्ड होल्डर का होता है। नेक्स्ट आपका है जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है, जो कि आपको जवाब देना है कमेंट बॉक्स में कि what is the effect of green house gases on the average temperature of the earth atmosphere. अब मैं बात कर लेता हूँ हिंदी वाले कैंडिडेट्स की कि पृथ्वी के वायुमंडल के औसत तापमान पर ग्रीन हाउस गैसों का क्या प्रभाव पड़ता है। आपके ऑप्शन में बढ़ता है, ऑप्शन टू में घटता है, थ्री में आपका अपरिवर्तित रहता है, उसके बाद चौथे ऑप्शन में पहले बढ़ता है या फिर घटता है। ये जो आपको कमेंट करके ज़रूर जवाब देना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू ऑल।